हाय एवरीवन, मेरा नाम है AVNI, आप लोगों का स्वागत है मेरे चैनल पे। आज की जो वीडियो है इसमें मैं आप लोगों के साथ foot spa की जो एक रेमेडी है वो शेयर करने जा रही हूँ। इसके दो स्टेप मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी, बहुत ही ईजी से है। देखो, इसको करने से क्या होगा कि आपकी जो पैरों की स्किन है वो उसका जो कलर है वो ब्राइट होगा, उसमें निखार आएगा और स्किन ग्लो भी करेगी। अगर आपकी एड़ियाँ फटी हुई हैं तो उनमें मुलायम बनेंगी वो, और जो एड़ियों में कभी कितनी बार बहुत ज़्यादा गंदगी रह जाती है जिसकी वजह से प्रॉब्लम और भी ज़्यादा बढ़ जाती है, तो वो जो प्रॉब्लम है वो भी दूर हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, ये जो स्पा है ये बहुत ही ईजी है करना, आप इसको कर सकते हैं। अगर आपकी एड़ियाँ बहुत ज़्यादा फटी हुई हैं तो आप वीक में आप इसे दो या तीन बार ज़रूर कीजिए, फ़ायदा बहुत जल्दी दिखाई देगा। और साथ ही अगर आपकी एड़ियों में ऐसी कोई दिक्कत नहीं है, बस आप foot spa लेना चाहते हैं तो आप इसे वीक में एक बार कर सकते हैं। तो चलिए फटाफट से देख लेते हैं ये दो स्टेप कौन-कौन से हैं।
तो पहले स्टेप में आपको क्या करना है, एक बड़े से कंटेनर में गर्म पानी यानी कि हल्का गुनगुना पानी ले लीजिए और उसमें मैं लगभग तीन चम्मच दूध जो है वो मैं डाल दूँगी। यहाँ पर आ, कच्चा दूध है तो अच्छी बात है, अगर नहीं है तो कोई बात नहीं, आपके पास जो भी अगर गर्म किया हुआ दूध है तो वो भी ऐड कर सकते हैं। असेंशियल ऑयल डाल रही हूँ मैं। ये देखिए, मैं यहाँ पे दो तरह के असेंशियल ऑयल डाल रही हूँ। एक मेरा घर का बना हुआ जो रोज़ असेंशियल ऑयल था वो डाला है और लेवेंडर असेंशियल ऑयल ये भी मैंने इसके अंदर डाल दिया है। बस इनको अच्छी तरीके से मिक्स कर देना है। मिक्स करने के बाद आपको क्या करना है, अपने पैरों को देखिए पहले तो नॉर्मल पानी से वॉश कर लीजिए, उसके बाद अपने पैरों को इसमें डाल दीजिए। कम से कम देखिए दस मिनट तो ज़रूर रखिए पैरों को इसके अंदर, ताकि इसमें जितनी भी आपकी पैरों में गंदगी है, धूल मिट्टी वो सब चली जाएंगी और जो आपकी एड़ियाँ हैं वो soft हो जाएंगी। जब वो soft हो जाएंगी उसके बाद एक स्टोन की हेल्प से आप जितनी भी डेड स्किन है वो सबको हटा दीजिए, ताकि जितना भी गंदगी है वो सब दूर निकल जाएगी। इसके बाद आप हल्के गुनगुने पानी से पैरों को वॉश कर लीजिए। अब एक पेस्ट बनाएंगे। यहाँ पे मैंने बेकिंग सोडा लिया है, लगभग दो से तीन चम्मच बेकिंग सोडा ले लीजिए और यहाँ पर हम ऐड करेंगे मिल्क। अब देखिए मिल्क इस तरीके से ऐड करना है कि इसका ना एक पेस्ट बनकर तैयार हो जाए। बहुत ज़्यादा लिक्विड ही नहीं करना है, बहुत ज़्यादा थिक भी नहीं करना है, पेस्ट बनाकर तैयार कर लेना है। तो इसके बाद आपको क्या करना है, अपने पैरों पर इसको अप्लाई करना है। आप एड़ियों पर इसको अप्लाई कीजिए, आप अपने पैरों की स्किन पर अप्लाई कीजिए, आप कहीं पे भी इसको अप्लाई कर सकते हैं। और लगाने के बाद हम क्या करेंगे, इसको छोड़ देंगे। छोड़ लगभग जैसे आप तीन मिनट या पाँच मिनट के लिए इसको छोड़ दीजिए। इसके बाद आपको क्या करना है, हल्के गुनगुने पानी से पैरों को फिर से आप वॉश कर लीजिए। बस यही दो स्टेप हैं। इसके बाद नॉर्मल एक चीज़ करनी है जो कि हमेशा करनी चाहिए, वो है मॉइस्चराइज़र। पूरे पैरों पे अच्छी तरीके से मॉइस्चराइज़र को अप्लाई कीजिए, एड़ियों पे अप्लाई कीजिए, आप अपने पैरों की स्किन पे अप्लाई कीजिए और उसके बाद सॉक्स पहनना बिल्कुल ना भूलें।
तो देखा आप लोगों ने, ये हमारे दो स्टेप हैं। आ, इसके बाद आपको ध्यान रखना है कि मॉइस्चराइज़र ज़रूर ज़रूर अप्लाई करना चाहिए। मॉइस्चराइज़र अगर आप अप्लाई नहीं करेंगे तो सारी चीज़ें धरी की धरी रह जाएंगी, तो इस बात का ध्यान रखिए। की पॉइंट हमारा है मॉइस्चराइज़र। उसके बाद सॉक्स पहनना बिल्कुल ना भूलें। और ये चीज़ अगर आप रात में करेंगे तो ज़्यादा अच्छा होगा, क्योंकि रात में आप सॉक्स पहन के आराम से सो सकते हैं, दिक्कत नहीं आएगी और वो जो भी चीज़ हमने अप्लाई करी है वो अच्छे से आपके जो काम है वो अच्छे से कर पाएगी।
तो बेहतर होगा कि आप इसे रात में करें। और ये स्टेप इतने सिंपल है, इतने इजी हैं कि आप इसे कभी भी कर सकते हैं और इसमें कोई भी बाउंडेशन नहीं है कि आप ये सर्दियों में करें या फिर गर्मियों में करें, आप बारह महीने इसको कर सकते हैं। तो ये रेमेडी आप ज़रूर ट्राई कीजिए, होपफुली आपको पसंद आई होगी। सिंपल है, बहुत बहुत सारी चीज़ें नहीं चाहिए इसको करने के लिए और आप घर में खुद से अकेले बैठकर इसको कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं आएगी। होपफुली वीडियो पसंद आई होगी और आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो लाइक ज़रूर कर दीजिए। लाइक करने का बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है मुझे जब आप मेरी वीडियो को लाइक करते हैं, उससे पता चलता है कि मेरी वीडियो आपको पसंद आ रही है और इस तरह की जो वीडियो है मैं आप लोगों के लिए और भी ज़्यादा लेके आ पाऊँगी। तो लाइक करना बिल्कुल ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और इस वीडियो को शेयर कीजिए दूसरे लोगों में ताकि दूसरे लोगों तक पहुँचे। और जब आप वीडियो को शेयर करते हैं तो मुझे भी फ़ायदा मिलता है। चलिए अब मैं मिलती हूँ आपसे अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।
मेरी और भी इंटरेस्टिंग वीडियो को देखने के लिए आप दिए हुए लिंक पर क्लिक कर सकते हैं और आप सीधा उन वीडियो पे पहुंच जाएंगे। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you so much.